सर्वोच्च न्यायालय में तीन सीनियर जजों की खंडपीठ में कोरोना महामारी के संबंध में याचिका दायर की गई है। सुप्रीम कोर्ट के वकील डॉक्टर ए पी सिंह के द्वारा याचिकाकर्ता किशोर सिंह भदौरिया एवं शंभू शरण कुमार, महात्मा हजारीलाल मेमोरियल ट्रस्ट के अध्यक्ष अनुज शर्मा समाजसेवी के द्वारा संयुक्त रूप से यह याचिका लगाई गई है कि जिसमें दिए गए सुझाव एवं मांगे प्रमुख हैं। सरकारी तथा गैर सरकारी ऑक्सीजन निर्माता कंपनियों को तुरंत प्रभाव से ऑक्सीजन का उत्पादन करते हुए केवल चिकित्सा के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई आर्मी के द्वारा एस्कॉर्ट करके दी जाए और गैरकानूनी ऑक्सीजन के भंडारण पर कठोर कार्रवाई हो। कोरोना से संबंधित सभी दवाइयां सरकारी नियंत्रण में मुफ्त में वितरण हो। कोरोना के इलाज के लिए बनने वाली सभी दवाओं के फार्मूला को अन्य देश भर की दवा निर्माता कंपनियों को देकर 24 घंटे फैक्ट्रियों को चलाकर दवाओं तथा टीका का वितरण करके प्रत्येक व्यक्ति तक पहुंचाया जाए और इन सभी की सप्लाई के लिए टोल मुफ्त ग्रीन कॉरिडोर का प्रयोग किया जाए। वैक्सीन टीका देश के सभी नागरिकों को लगाए जाने के लिए देश भर की पोलियो ड्रॉप लाए जाने वाली टीम को वैक्सीन के लिए लगाया जाए और इससे पहले इस टीम को राज्य तथा केंद्र के सरकारी तथा गैर सरकारी अस्पतालों में उच्च स्तर की एक दिन की ट्रेनिंग तथा ट्रायल कराया जाए। आयुर्वेद मंत्रालय के द्वारा आयुर्वेदिक तथा होम्योपैथिक दवाओं व अस्पतालों का कोरोना के इलाज के लिए संचालन किया जाए। देश के सभी लैबोरेटरी के द्वारा 24 घंटे की शिफ्ट के आधार पर काम करते हुए कोरोना बीमारी की रिपोर्ट तत्काल प्रभाव से दूसरे दिन हर हालत में दी जाए। याचिका में कहा गया है कि कोरोना के इलाज से संबंधित सभी दवाओं तथा टीका का वितरण पूर्ण रूप से सरकार के हाथों द्वारा कड़े नियंत्रण में हो, जिससे नकली दवाओं पर पूरी तरह से रोक लग सके तथा दवाओं की कालाबाजारी, चोरी, अवैध भंडारण तथा नकली निर्माण के लिए कड़े दंड का प्रावधान आपदा प्रबंधन कानून के तहत हो। सभी साप्ताहिक बाजारों को तत्काल प्रभाव से बंद करके रेहड़ी के द्वारा दैनिक आवश्यकता एवं उपयोग की वस्तुओं का वितरण हो। वहीं याचिकाकर्ता एडवोकेट किशोर सिंह भदौरिया की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के वकील डॉक्टर ए पी सिंह ने मांग की है कि देश के सभी चुनाव रैलियां काउंटिंग पर तत्काल प्रभाव से रोक लगे, सभी हवाई अड्डे तत्काल प्रभाव से अग्रिम आदेश तक बंद कर दिए जाएं। सामाजिक संगठनों को सम्मानित करते हुए उनसे उच्च क्वालिटी के मास्क तथा सैनिटाइजर का निर्माण एवं मुफ्त में वितरण के लिए प्रेरित किया जाए तथा प्लाज्मा डोनेट करने के लिए सरकारी स्तर पर प्रेरित व सम्मानित किए जाने का प्रावधान सरकार करे। ऑक्सीजन के सुचारू रूप से वितरण और उपलब्धता की सुनिश्चित के लिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय कमेटी का गठन करे तथा उपरोक्त सुझाव भारत सरकार नेशनल प्लान में शामिल करे और उपरोक्त सुझाव का अनुपालन केंद्र तथा राज्य सरकारें तत्काल प्रभाव से करें तो निश्चित तौर पर राज्य सरकारों को लॉकडाउन लगाए जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और देश के नागरिकों को आर्थिक समस्याओं का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। मामले में देश के सभी राज्य सरकारों को 29 अप्रैल की शाम तक शपथ पत्र देने और जवाब दाखिल करने का आदेश किया गया है। याचिकाकर्ता किशोर सिंह भदौरिया एडवोकेट ने बताया कि कोरोना से Ujjain तथा पूरे मध्य प्रदेश में भयावह स्थिति बनी हुई है। सरकार को तुरंत कोई कारगर कदम उठाना चाहिए। कोरोना से मौतों की भयावहता को देखते हुए ही उन्हें सुप्रीम कोर्ट की शरण में आना पड़ा।
हमारे द्वारा वर्तमान में कोरोना महामारी के संकट में सुप्रीम कोर्ट के समक्ष एक जनहित याचिका दायर की गई थी। उस याचिका में मंगलवार को हुई सुनवाई में माननीय उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को नोटिस जारी किए हैं और उस जनहित याचिका में हमारे द्वारा ये सवाल उठाए गए हैं कि ऑक्सीजन की सप्लाई स्टेटों में प्रॉपर नहीं हो रही है, जिलों तक प्रॉपर नहीं हो रही है और ऑक्सीजन के साथ ही जीवन रक्षक दवाइयों का वितरण भी सुचारू रूप से नहीं हो रहा है। ऐसे में कुछ राज्यों का ऑक्सीजन समय पर नहीं मिल पा रही है, जिसमें मध्य प्रदेश भी है और जीवन रक्षक दवाई, इंजेक्शन आदि भी काफ़ी महंगे और कालाबाजारी हो रही है। इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार और राज्य सरकारों से जवाब मांगा है और एक कमेटी का निर्धारण भी कर दिया है और उसमें दो लोगों की नियुक्ति भी की है।